Hello friends, welcome to Phulwari. देखिए, इस समय फेस्टिवल का टाइम चल रहा है, Diwali आने ही वाली है। Diwali में हम अपने घर को, घर की साफ सफाई करते हैं, घर को सजाते हैं। प्लांट्स हमारे घर को सजाने में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। प्लांट्स घर को डेकोरेट करने का काम तो करते ही हैं, साथ ही हमारी घर की एयर को प्योर करने का काम भी करते हैं। आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कुछ ऐसे Indoor Plants जो diwali गिफ्ट के लिए भी आप नर्सरी से ला सकते हैं और ये अपने घर को डेकोरेट करने के लिए भी आप नर्सरी से इन, इन सभी Indoor Plants को ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से ये प्लांट्स हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है जीजी प्लांट। जीजी प्लांट एक बहुत सुंदर indoor plant होता है और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। जीजी प्लांट की खासियत ये होती है कि ये एक डा-, डार्क प्लेस में भी बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। तो आप Diwali पर जीजी प्लांट भी अपने घर में ला सकते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है और एकदम लो मेंटेनेंस प्लांट होता है और ये गिफ्ट के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। इसकी ये ग्रीन वाली वैरायटी है जीजी प्लांट की, एक होती है जो थोड़ा डार्क पर्पल से कलर में जिसकी लीव्स होती हैं। देखिए जीजी प्लांट की जो नीचे जड़ी होती है उस वो आलू की तरह होती है, उन्हें हम राइजोम बोलते हैं। तो जब आप नर्सरी से लाकर एक बार जीजी प्लांट लगाते हैं तो कुछ ही दिन बाद आप देखेंगे कि नीचे से ऐसे बेबी प्लांट निकल आते हैं और इन्हें आप सेपरेट करके नए प्लांट इनसे तैयार कर सकते हैं। तो जीजी प्लांट एयर प्यूरिफाइंग प्लांट होता है और बहुत ही ये खूबसूरत प्लांट देखने में लगता है। देखिए मैंने जूट रोप के प्ला-, प्लांटर में इसको लगाया हुआ है और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। नेक्स्ट प्लांट है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट भी एक बहुत ही अच्छा indoor plant होता है और बहुत खूबसूरत ही लगता है और एयर प्यूरिफाइंग प्लांट ये होता है। स्नेक प्लांट की दो वैरायटी होती हैं, एक जिसकी जो ये येलो बॉर्डर होता है और दूसरा एक प्लेन लीव्स होती है जिसकी ग्रीन कलर की, उसकी ये देखिए डार्क वैरायटी है। ये जो येलो जो बॉर्डर वाला स्नेक प्लांट होता है इसकी डार्क वैरायटी ये वाली है और एक ये जो ग्रीन प्लेन ग्रीन जिसकी लीव्स होती है इसकी टॉल वैरायटी भी होती है। स्नेक प्लांट की जो डार्क वैरायटी होती है इसकी ये खासियत होती है कि छोटे से छोटे पॉट में आप इसको लगाइए, बहुत अच्छे से ये सर्वाइव करता है। देखिए ये मैंने बुद्धा रखे हुए हैं, बुद्धा जी, और इनके आगे छोटे से पॉट में लीफ शेप का ये पॉट है और इसमें स्नेक प्लांट ही लगाया हुआ है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो स्नेक प्लांट भी आप अपने घर में किसी भी छोटे से पॉट में लगाकर कहीं भी किसी कॉर्नर पे रखिए, बहुत ही खूबसूरत लगता है और एकदम लो मेंटेनेंस ये प्लांट होता है। तो इसे आप Diwali पर गिफ्ट भी कर सकते हैं और अपने घर में इसको लगा भी सकते हैं। इंडोर बहुत अच्छे से ये सर्वाइव करता है। प्लांट है एग्लोनिमा। देखिए पिंक एग्लोनिमा है। एग्लोनिमा की काफ़ी सारी वेराइटीज़ होती हैं। तो एग्लोनिमा भी एक बहुत अच्छा indoor plant होता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो आप इसे भी Diwali पे अपने घर लाइए और बहुत खूबसूरत ये लगता है। एग्लोनिमा की काफ़ी सारी वैरायटी होती है। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है, एक वैलेंटाइन एग्लोनिमा होता है जिसकी जो लीव्स होती हैं वो डार्क पिंक कलर की होती है और एक ग्रीन एग्लोनिमा भी होता है जिसकी लीव्स जो होती हैं ग्रीन कलर की होती हैं, वो थोड़ा हार्डी होता है। तो एग्लोनिमा भी बहुत खूबसूरत लगता है एकदम। इसकी जो लीव्स होती हैं ऐसा लगता है जैसे आर्टिफिशियल प्लांट हो। तो एग्लोनिमा भी आप Diwali पर बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है money plant. Money plant evergreen plant होता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो आप इसे पानी में भी लगा सकते हैं, सॉइल में भी लगा सकते हैं। मनी प्लांट बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो देखिए मैंने इसे छोटे से सैरामिक पॉट में लगा के सेंटर टेबल पर रखा हुआ है और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। इसे मैंने पानी में देखिए लगाई हुई है, इसके जो कुछ कटिंग्स हैं ये पानी में लगा हुआ है। तो मनी प्लांट भी बहुत खूबसूरत लगता है। मनी प्लांट बहुत इजी टू ग्रो और लो मेंटेनेंस प्लांट होता है। तो आप इसे किसी भी सेरेमिक पॉट में या कोई सुंदर सा वास लेके पानी में या सॉइल में लगा सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत ये देखने में लगता है। देखिए यहाँ भी मैंने एक फाउंटेन के पास ये छोटे से पॉट में मनी प्लांट लगाया हुआ है, ये सॉइल में लगा हुआ है और बहुत अच्छे से चल रहा है। तो मनी प्लांट की छोटी सी कटिंग भी आप सॉइल में लगा दीजिए, पानी में लगाइए और घर के किसी भी कॉर्नर में रख दीजिए, बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसे आप ड्राइंग रूम में, लिविंग रूम में, किचन में कहीं भी लगा सकते हैं। पानी में भी बहुत ईजीली ग्रो हो जाता है और सॉइल में भी ये बहुत अच्छे से, सॉइल में तो बहुत अच्छे से चलता ही है। तो मनी प्लांट भी आप नर्सरी से बाय कर सकते हैं या कहीं से भी इसकी छोटी सी कटिंग आप लीजिए, उसे पानी या सॉइल में लगाइए, बहुत ही खूबसूरत ये लगता है। नेक्स्ट प्लांट है सिंगोनियम। सिंगोनियम भी बहुत सुंदर indoor plant होता है और ये पानी में भी बहुत इजीली ग्रो हो जाता है और सॉइल में भी बहुत ही खूबसूरत ये लगता है। तो सिंगोनियम भी आप अपने घर में लगा सकते हैं और ये किसी भी कॉर्नर पे आप रखिए, बहुत ही खूबसूरत ये लगता है। देखिए ये मैंने कांच के बॉल में सॉइल डाल के इसको लगाया हुआ है और ये बहुत अच्छे से चल रहा है। देखिए इसकी जो लीव्स हैं ये थोड़ा वाइट वाइट हो रही है एक्चुअली, यहाँ पे लाइट नहीं आती है। तो यदि आप सिंगोनियम का प्लांट इंडोर रखते हैं तो इसे विंडो के पास या डोर के पास रखिए, तो ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है और बहुत हेल्दी रहता है। अभी मैं कुछ दिन के लिए इसे आउटडोर रखूँगी क्योंकि इसके जो लीव्स हैं जब डार्क प्लेस में हम इसको रखते हैं तो काफ़ी वाइट वाइट हो जाती हैं। तो यदि इंडोर आप कोई भी प्लांट्स रखें तो बीच में जैसे मंथ में एक बार आठ दस दिन के लिए उसे आउटडोर रखिए तो वो अच्छे से सर्वाइव करता है। ये देखिए ये मेरा दूसरा सिंगोनियम मैंने इंडोर रखा हुआ है और ये डोर के पास रखा हुआ है। इसमें ब्राइट लाइट इस प्लांट को मिलती रहती है। तो देखिए इसकी लीव्स जो है एकदम ग्रीन है, बहुत खूबसूरत ही लगता है सिंगोनियम का प्लांट। तो बस आप ये ध्यान रखिए यदि इसको इंडोर रखते हैं तो आप ऐसी जगह रखिए जहाँ ब्राइट लाइट आती हो, जैसे विंडो के पास रखिए, डोर के पास रखिए, तो इसकी जो लीव्स है ये ग्रीन बनी रहेंगी और बहुत ही खूबसूरत लगता है। एकदम लो मेंटेनेंस प्लांट होता है, इसे आप गिफ्ट भी कर सकते हैं और इसे अपने घर में डेकोरेट भी कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत ये प्लांट लगता है।
तरह से देखिए पॉट में आप ग्लास का ये इस तरह का पॉट ले लीजिए, या सेरेमिक पॉट में ये प्लांट लगा के गिफ्ट कीजिए Diwali पर, परफेक्ट गिफ्ट रहेगा और बहुत ही जिसको भी आप देंगे वो उसको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो सिंगोनियम भी एक ऐसा प्लांट है जिसे आप Diwali गिफ्ट कर सकते हैं और बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है। एक बार आप लाइए, एक से काफ़ी सारे प्लांट से इजीली बन जाते हैं। इसे किसी भी सुंदर से पॉट में आप लगा के इसको गिफ्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है पीस लिली। पीस लिली भी एक बहुत खूबसूरत indoor plant होता है। इसे आप लाकर किसी भी कॉर्नर पे रखिए, बहुत ही खूबसूरत ही लगता है। टेबल टॉप पे रख सकते हैं, डाइनिंग टेबल पे रख सकते हैं या किसी भी टीवी यूनिट वगैरह पे आप इसको रखिए, बहुत ही खूबसूरत ये indoor plant होता है और इसमें वाइट कलर का फ्लावर आता है। तो ये एक ऐसा indoor plant है जो जिसपे फ्लावर्स भी आते हैं। बस आप पीस लिली इंडोर यदि रख रहे हैं तो इसे ऐसी जगह रखिए जैसे डोर के पास या विंडो के पास जहाँ ब्राइट लाइट आती हो। तो देखिए मैंने इसको आयरन का, ये मेटल का पॉट है और इसमें ये जो प्लास्टिक के पॉट आते हैं नर्सरी में, इस टाइप के प्लास्टिक के पॉट में लगा के तब इसको इसमें लगाया हुआ है और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो पीस लिली भी आप Diwali पे अपने घर मिला के अपने घर को सजा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है। नेक्स्ट प्लांट है पेपरोमिया। पेपरोमिया भी एक बहुत अच्छा indoor plant होता है और ये लो लाइट में भी बहुत अच्छे से चलता है। और देखिए ये एक्चुअली बहुत कम पानी इसको चाहिए होता है और मैं कुछ दिन के लिए बाहर चली गई थी तो इसमें बहुत ज़्यादा पानी बच्चों ने दे दिया, तो जिससे क्या हो गया इसकी जो सारी लीव्स हैं ये गिर गई हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि पेपरोमिया प्लांट आप यदि लगाते हैं तो इसको बहुत कम पानी चाहिए होता है, ओवर वाटरिंग की वजह से ही ये प्लांट खराब होता है, वरना बहुत खूबसूरत लगता है। इसकी जो लीव्स होती हैं बहुत ही खूबसूरत लगती हैं और ये सकुलेंट वैरायटी का प्लांट होता है तो बहुत कम पानी इस प्लांट को चाहिए होता है। तो पेपरोमिया भी आप हाँ, Diwali पर लाके अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं या इसको गिफ्ट कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है पेपरोमिया का और काफ़ी सारी वेराइटी इसकी आती हैं। नेक्स्ट प्लांट है song of India. Song of India भी बहुत ही खूबसूरत indoor plant होता है। इसे भी आप Diwali पर लाकर अपने घर में डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखिए मैंने सेरेमिक पॉट में ही लगाया हुआ है और बहुत खूबसूरत ये प्लांट लग रहा है और काफ़ी दिन से इंडोर ही ये रखा हुआ है। देखिए बीच-बीच में मैं इसको मंथ में एक बार छः सात दिन के लिए आउटडोर रख देती हूँ और बहुत अच्छा ये प्लांट होता है, बहुत खूबसूरत लगता है, एकदम लो मेंटेनेंस प्लांट होता है और एक छोटी से छोटी कटिंग से भी जो सॉन्ग ऑफ इंडिया का प्लांट होता है इजीली चल जाता है। तो इसे आप Diwali पे गिफ्ट भी कर सकते हैं, किसी भी कॉर्नर पे रखिए, ड्राइंग रूम में रखिए, लिविंग रूम में रखिए, बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट लगता है। एकदम इसकी जो लीव्स होती हैं वो एकदम आर्टिफिशियल दिखती हैं और देखिए कितनी ग्रीन इसकी लीव्स हो रही हैं। बस ये आप ध्यान रखिए कि सॉन्ग ऑफ इंडिया का प्लांट आप इंडोर रखते हैं तो ऐसी जगह रखिए जहाँ ब्राइट लाइट इस प्लांट को मिलती रहे।
नेक्स्ट प्लांट है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत indoor plant होता है, तो इसे भी आप Diwali पे अपने घर में लाइए और किसी भी टेबल टॉप पर या किसी कॉर्नर में रखिए और बहुत खूबसूरत ये प्लांट लगता है। जब ये प्लांट थोड़ा मैच्योर हो जाता है तो इसमें इसके रनर निकल के आते हैं और उसमें वाइट कलर के छोटे-छोटे फ्लावर्स वो लगते हैं, बहुत खूबसूरत ये प्लांट लगता है। तो स्पाइडर प्लांट भी आप गिफ्ट कर सकते हैं Diwali में या अपने घर में लगा सकते हैं। स्पाइडर प्लांट छोटे से छोटे पॉट में भी बहुत अच्छे से चलता है। ये देखिए मेरे छोटे से पॉट में लगा हुआ है और कितने कितना हेल्दी ये प्लांट हो रहा है। मैंने इसको देखिए एक कॉर्नर पे एक रैक है वहाँ पे रखा हुआ है और बहुत ही खूबसूरत ये लगता है। तो स्पाइडर प्लांट भी आप Diwali पर बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है जिनसेंग फाइकस। जिनसेंग फाइकस भी एक बहुत अच्छा indoor plant होता है। तो देखिए ये नेचुरल बोनसाई प्लांट होता है, तो इसे बोनसाई ट्रे में आप लगाइए, सेरेमिक ट्रे में लगाइए या टेराकोटा की, टेराकोटा जो बोनसाई ट्रे आती है टेराकोटा की, उसमें आप लगाइए, बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए मैंने गैलरी में अपने एक रैक पे रखा हुआ है और बहुत खूबसूरत ये लगता है। तो आप जिनसेंग फाइकस का प्लांट भी Diwali पर बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है शेफलेरा या अम्ब्रेला ट्री। अम्ब्रेला ट्री भी देखिए बहुत अच्छा indoor plant होता है। इसे Diwali पर आप नर्सरी से लाके अपने घर को डेकोरेट कीजिए, बहुत ही खूबसूरत ये indoor plant होता है। और यदि इंडोर आप इसको रखते हैं तो बीच में मंथ में एक बार आठ दस दिन के लिए इसे आउटडोर सेमी शेड में रखिए, तो इससे ये प्लांट है एकदम हेल्दी रहता है। देखिए मैंने इसे बोनसाई टेराकोटा की ट्रे में लगाया हुआ है और इस तरह से ये मूर्तियाँ देखिए रखी हुई है। इसमें आप आ, मैंने इसको बोनसाई का शेप दिया है। वैसे अम्ब्रेला ट्री एक ऐसा प्लांट होता है जो नेचुरल बोनसाई की तरह ही दिखता है। बाकी आप इस तरह से इसकी कटिंग करते रहिए यदि आपको बोनसाई लुक इसका देना है और इसे बोनसाई ट्रे में लगाइए तो ये परफेक्ट बोनसाई लगेगा। और किसी भी कॉर्नर पे या किसी भी कॉर्नर पे टेबल टॉप वगैरह पे इसको रखिए, साइड स्टूल वगैरह पे बहुत ही खूबसूरत लग, ये लगता है। और तो देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। तो अम्ब्रेला ट्री या शेफलेरा प्लांट भी आप Diwali पर लाकर अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं।
प्लांट्स में लगी लाइट्स देखिए कितनी खूबसूरत ये लग रही हैं और Diwali के लिए गार्डन तैयार है। और ये रात में जब ये लाइटिंग इन प्लांट्स पे लगती है तो बहुत ही खूबसूरत लगती हैं।
तो ये सभी प्लांट्स आप अपने घर Diwali पे लाइए, Diwali पे गिफ्ट आप इन प्लांट्स को दीजिए। जब हम प्लांट्स घर में लगाते हैं तो बहुत अच्छी पॉजिटिविटी आती है। तो घर को डेकोरेट कीजिए और ये सभी प्लांट्स अपने घर में लगाइए। आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और प्लांट से रिलेटेड कंटेंट के लिए PHULWARI को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए प्लांट के साथ। Till then bye bye.